तो इस तरह से इनके जो सासनकाल स्पुन सासनकाल को हम लोग तीन ठागों में बाट कर देखते हैं पहला भाग होता है 1210-1500 1210-1220 सिस्वीटर दौत्यी चरन होता है 1220-1229 सिस्वीटर और तीसरा चरन होता है 1229-1236 सिस्वीटर 1210 से 1220 का दमन्ह का जाता है और इसमें जो इनके विरोधी होते हैं वह हुते हैं पहले जो विरोधी होते हैं गजनी सासक याल्दूज जो है इनके प्रथम विरोजी होते हैं कर निसासक यालदूज के साथ इनका यालदूज जो है दिल्ली संतना तो शिंद प्रांत पर अपना दिकार करना चाहते हैं और इस तरह से आपको यालदूज को यूद में पराजित करते हैं और यालदूज पर अपना विजय प्राप्त करते हैं और इस तरह से अपने आपको स्रक्षित कर पाते हैं दूसरा सेसन दूसरा जो विरोदि होते हैं सिंध व बुल्तान के साथ सथ कुवाचा का थिकार लता है कुवाचा क今ो महमघ गौर्य के टाइम के समय के समय से ही श्चेतर से क्ळिवाथ होते तो ऑर इनके साथ 12,7 श ağr2 137 में 261 इस आ या मुल्तान वर अधिकार करने के प्रफाप करने का प्रयास किया जाता है और उस कुबाचा के बरते प्रफाप को रोकनी के लए अपने पूत्र नाशिरुदिन महमुद को भेजते हैं और कुछ समय के लिए हम देखते हैं कि नाशिरुदिन महमुद सिंद्वा मुलतान शेतर पर विजय क्राप कर अपना अधिकार स्थापिक करने में सफर भूता है तो इस तरह से हम देखने हैं कि इनका जो पर्थम चरन है वह अपने विरोधियों जो परवल सत्रुत है उसके दमल करने में बिखता है दूसरा इनका सासन काल होता है 1220 से 1229 सिस्वी यह मंगोर आक्रमन से सुरक्षा को लेकर जाना जाता है और इस इस में हम देखते हैं कि 1221 सिस्वी में फिनमा अऔर गोर कालो जो ममम बनी यह कुरते हैं उनका पिछा करते हैं लिए नेंटे के इसके फिल स्ट्थ सिंद तक आते हैं और और कहा जाता है कि मंगबर्नी चंगेज खास से अपनी रक्षा के लिए इल्दुतमिश से मदद की याचना किये थे लेकिन इस समय इल्दुतमिश ने बहुत थी कुठनिती का परिचे दिया और उसने मंगबर्नी की कोई सहाता ही नहीं की और इस प्रश नहीं कर पपा है तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि मंगबर्नी के द्वारा जो इ Kayla यह राजनीतिक ईस्टी कौण से बिलकुल º3 तो इस तरह से हम देखते हैं कि दिल्ली को इन्होंने चंगेच खा जैसे मंगोल आक्रमन कारी है उससे दिल्ली को यह शुरब चित कि इसके अलावा इन्होंने कुछ अभ्यान किया जैसे 1224 से 1226 में बंगान पर अभ्यान किया बंगान में हम देखते हैं कि मौमद गौरी के समय अली मर्दान सासक होते हैं अली मर्दान के बाद उसके उत्रादिकारियों में से सासन करते क्या जाता है और इस समय जो सासक होते हैं जो बंगान के बंगान को उरिशा को जो छेतर होता है इस समय सासक होते हैं बंगान लग्य से 1224 से 1226 में बंगाल अभ्यान होता है और गया शुदिन एवज को ये पराजित करते हैं इसके बाद हम लोग देखते हैं कि ये राजपुता ना च्छी यह जो काल था राजपुतों का काल के रूप में से इसके पैंडेम देखते हैं कि मदिकाल पुरुमदिकाल का जो च्छ 1224 श्वबिष के बघ़िए झाब करते हैं 1227 में मंदौर परियादि अधिकार करते हैं मंदौर पर इनका अफ्रमन होता है मंदौर के बाद हम देखते हैं कि पुना 1227 स्विमें पुरा देखते हैं कि सिंद और मुल्तान के छेत्र में पुर्ण अधिकार इनका उता सिंद और मुल्तान पर इनका विजय प्राक्त होता है तो यह जो है पड़दूती चरण मंगोर आक्रमन से सुरक्षा और समराज विस्तार के रूप में अनिसमस्यां के निदान के रूप में जाना जाता है जिसमें से बंगाल पर विजय प्राप्त करना, रंधंबोर पर विजय प्राप्त करना, मंदोर पर विजय प्राप्त करना, सिंध्व मुल्तार पर विजय प्राप्त करना इसके अलावा हम देखते हैं कि दौआप का जो छेतर होता है उस पर भी विज़े प्राप्त करने की शुरुवात इसी समय हो जाती है तीरती चरन होता है 1229 से 1236 इस चरन में परशाशनिक शुधार और सत्ता को सुद्रिर करने का प्रयास किया जाता है तो परशाशनिक शुधार के रूप में सबसे जो पहरा सुधार हम दो देखते हैं कि पहले तो सुल्तान पद्र की प्राप्ति इनका करना 1239 सिस्वी में सुल्तान गोशित करना या परमुक काम देख सकते हैं जो इसी काल में हो जाता है करते हैं इसके अलावा हम देखते हैं कि इस काल में कुछ विजय अभ्यान करते हैं बारा सो एकटीस इस्वी में उज्जैन एवं ग्वारियर पर अधिकार करते हैं कि लोगालियर विजय होता है बारा सो एकटीस इसी समिने कि कालींजर पर भी इनल का अभ्यान फोटा है के तो यह कुछ विजय के रूप में भी सत्ता सुद्रीरी करन के लिए उन्होंने कुछ विजय को भी करccoli सुरू किया तो राता तो इसके बाद 34 में 1234-35 में इन्होंने मालवा पर अधिकार किया फिर इसी समय हम देखते हैं कि जो अवद का छेत्र है उन सब छेत्रों पर भी विजय प्राप्त करने का अवद प्रांद पर भी विजय प्राप्त की गई इसके अलावा हम आपको बता दो कि इसी समय अवद में पिर्थू का विद्रों होता है पिर्थू के नेत्रित में विद्रों होता है जो पिर्थू का विद्रों के नाम से इत्यास में जाना जलता है अवद के छेत्र में तो यह प्रशास सत्ता को सुद्रिर करने के लिए इसके अलाबा कुछ पर्शाशनिक शुधार भी इनकी द्वारा किया गया जो मैं पर्शाशनिक शुधार आपको में इधर बता देती है आप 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 ते रहता है पर्शाशनिक शुधार कैं अ llev पर्शाशनिक शुधार का प्रशाशनिक शुधार कैं का तुरकर्ण एचछलिंडगादども तुर्कान ए चिहल गानी ये चालिस जो तुर्क दास थे उसका एक समुद था ये चालिस तुर्क दासों का एक गुड बनाया गया था गुलाम सरदारों का गुड था और इनकी मदद से ये सासन ब्यवस्था को चला रहे थे परशांतिक सुर्वार के रूप में हम देखते हैं कि पहला कामिक होने तुर्कान ने चिहल गामिक का बठन किया जो चालिस गुलामों का एक दल हुआ करता था चालिस गुलाम सरदारों का एक दल बनाया है और इनकी मदद से ये सासन ब्यवस्था को चला रहे थे इसके बाद इन्होंने इकता ब्यवस्था की इकता ब्यवस्था को अपनाया इकता ब्यवस्था प्रांति सासन के रूप में इकता ब्यवस्था एक प्रमुक ब्यवस्था के रूप में जाने जाती है और इसके जो परधान नियुक्त के जाते थे राजा के द्वारा नियुक्त के जाते थे जो राजा के पट्टी जवाब दे होते थे और इस तरह से हम देखते हैं कि एक इक्तेदार बनाया जाता था और ये इक्तेदारों का एक जगह से दूसरे जगह अस्थानांत्रें भी कि ताक्कि भरष्टाचार नह थो इससरद हैं कि इकता व्सथा के आस्था कि द्वाराइ उसके बाद दोआप छेत्र पर जो आड़तीक दिश्टी पॉंड सेहाँ पुन छेत्र था प्रियास के उसको उसकी उपलब्धियों को देखने का काम किया तो अधिक नियंत्र अस्थापित क्या दौवाव के च्छेट में उसके बाद इसने साही से Willow करने के बाद हुने सिक्कों के छेटर में शुद अर्भी सिक्के चलाएं पहली बार भारत में शुद अर्भी सिक्के चलें सिक्कों के रूप में हम देखते हैं कि चांदी का चांदी के जो सिक्के थे वह टंका कहा जाता था और तामे के सिक्के को जीतल कहा जाता था посмотреть टो फैसे को इस fightingầy को कई तो इस तरद से ही इनके सासनकान legal इनके द्वारा 04 को को चलाए गया हुआ उसमें धक्साल का नाम को खुद्वाया जाता था राजाप के नाब सुल्टान के बारे में मतीं ॆ शिकर किया जाता था और इस तरद से शुीड़ को चलाए जो चांदी के जो सिक्के थे उसको टंका कहा जाता थे 165 ग्रेम के माने जाते थे और तामा का सिक्का चलाया गया जो जीतन कहा गया जो इस समय थे इतना ये इन्होंने अपनी पुत्री रजिया सुलताना के नाम पर में शिक्के चलाए तो इस तरह सहे देखते हैं कि पहले बार दिल्ली शल्टनत के द्मारा सिक्कों के इस्तेमाल किया गया जो सुधर अरवी सिक्के थे तो शिक्कों के बाद हम इनके कुछ सांस्किर्तिक उ इसे सांस्किर्थिक उप्रब्दियां अब बात करते हैं सांस्किर्थिक उप्रब्दि सांस्किर्थिक उप्रब्दि में इनके सांस्किर्थिक उप्रब्दि में कुट्ब मिनार के निर्मार कारे को पुड़ा हुआ पाली उप्रब्दिये हैं इन्होंने अपने पुत्र जो नाशीरुदिन महमुद थे जिनकी इनके जिवितकारी में ही मिट्थि हो जाती है और उनका इन्होंने सुल्तानगरी में कबर बनवाया जो सुल्तानगरी के कबर के नाम से जाना जाता है सुल्तानगरी का मकवरा और मकवरा का जो कॉंसेप्ट है पहली बार इल्दुत्मिस के द्वारा ही भारत में परियोग किया जाता है तो सुल्तानकरी का मकवरा जो पहनी बार पर्थम बार मकवरा जो है हम देखते हैं कि भारत में इल्दुतमिस की द्वारा ही इस मकवरा के कॉंसेप्ट को लाया जाता है इसके अलाव हम देखते हैं कि 1223 में बदायू में जामा मजजीत का निर्मान होता है इतना ही नहीं इनका जो सासनकाल पर्मुक जो है चिंदकों लेखकों से भी सुसोवित रहा है में लेखकों जया में मिनुष उजיז राज और मलीक ताजू दिन पर्मुक विद्वान उनको वह इनके सासनकाल में जो कुछ विद्वान ऐसे जुनेय को आपना अपना सहिसय लगारती bene दिल्मानी कारग करने वाले भी थे योगी थे कुसल शेना नायक थे कुसल शेना पती थे और एक अच्छे व्यक्तित्व के रूप में जाने जाने वाले थे इनकी मेर्टियों बारशों 36 सिस्वी में हो जाती है और अपनी मेर्टियों के पुर्व इन्हों ने अपनी पुत्री को जो रजिय शुल्तान है इनकी पुत्री उसको ये अपना उत्रादिकारी गोशित करते हैं अलांकि इस चीट पर विवाद है इतिहासकारों में कि वह जीवित में गोशित करते के अपनी उत्रादिकारी रज्या शुल्तान को मानते हैं लेकिन एक परमपरा जो है वन्सवादी परमपरा उसका भी हम यहां पर शम्मिष्रन देखते हैं तो इस तरह से इन्हों ने जो दिखते हैं कि 1236 इस्वी में इनकी मिलत्यों के बाद जो है जो समसी वन्स है इसके बाद इनके उत्रादिकारी जो रज्या शुल्तान बनके आगती है वो और शासन करते हैं तो यह मैंने आप लोगों को समसुतिन इल्टुत्मिस के बारे में जानकारी दिया उमीद है कि आ आप हुआ होगा आप इसे अच्छी तरह से समझ गयोंगे फिर भी कोई कट नाई है तो आप लोग इसे इसको इसके बारे में पूछ सकती हैं